MANGALAMINSTITUTE के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। मैं हूं आशीष कुमार दुबे और आज हम लोग बात करेंगे एनिमल किंगडम के PORIFERA के जो टॉपिक है उस पर आज हम चर्चा करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट 12 है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि जो है प्रोटोजोआ से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे अभी तक एग्जाम में, उन सभी प्रश्नों के बारे में हमने चर्चा किया है और आज जो चर्चा करने वाले हैं वो PORIFERA का टॉपिक है, ठीक है ना। तो PORIFERA के अंतर्गत उन प्रश्नों को जो अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग तरीके से जो क्वेश्चंस आए हुए हैं और जितने इम्पोर्टेंट फैक्ट्स जो है टॉपिक हैं उनसे हम आज क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। और पहला क्वेश्चन क्या है, यहाँ के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में समझेंगे। तो पहला टॉपिक है आज का PORIFERA। PORIFERA का मतलब क्या होता है? पोर बियरर एनिमल्स। ऐसे ऐसे एनिमल जिनके पूरी बॉडी में पोर्स होते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं, उन्हें पोर बियरर एनिमल्स कहा जाता है, PORIFERA कहलाता है, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन है which of the following is the most distinctive character of sponge. First option है they possess cnidocytes and second option है they possess choanocytes and third option is they reproduce only asexually and fourth option is they are all fresh water organism. ये यूपीपीएससी आश्रम पद्धति 29/9/2021 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं सबसे अच्छा जो स्पंज को अलग करता है वो कोइनोसाइट्स है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि न्यूडोसाइट्स की अगर हम बात करें तो सिलेंट्रेट में जाएंगे हम लोग, तो यहाँ पे बी ऑप्शन पूरी तरीके से आपका सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी देख लीजिए। The most distinctive character of sponge is the presence of choanocytes, ठीक है ना। They are flagellated cell, ये कैसे सेल होते हैं? ये फ्लैजिलेटेड सेल हैं which function as sponge digestive system and are also known as collar cell. They beating of the choanocytes flagellate create the sponge water current, ठीक है ना। और these cells capture microscopic food particle, ये इनके पास जो सेल्स होती हैं वो माइक्रोस्कोपिक फूड पार्टिकल्स को जो है कैप्चर करती हैं। They make up a cell layer called corneoderm कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, विकल्प के तौर पे बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन है which one of the following is not a character of organism of phylum PORIFERA.
फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे they bear two types of pore, ostia and osculum, and second option है they are called sponges, and third option is they are acoelomate, and fourth option is they are either oviparous or viviparous. ये यूपीपीएससी आश्रम पद्धति में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट्स को लेके हम आए हैं आपके पास और उन प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं। सबसे बड़ी बात आपको क्या ध्यान देना है, not a character of organism of phylum Porifera, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप जवाब को देखना है कि कौन सा कैरेक्टर। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं ये कैरेक्टर तो शो करता है क्योंकि ऑस्टिया भी होता है और ऑस्कुलम भी होता है, इन्हें स्पंज भी कहा जाता है, ये भी सही है। They are acoelomate, they are acoelomate, they are either oviparous or viviparous. तो यहाँ पे कौन सा विकल्प सही होगा, थोड़ा सा यहाँ पे, आ, जो विकल्प को लेके देखा जाए तो थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन है। आइए एक्सप्लेनेशन और इसका क्या हो सकता है, क्योंकि मैं बता दूं कि all are the given option character of the phylum Porifera के अंतर्गत सबसे पहले कि ऑस्टिया और ऑस्कुलम यहाँ पे दोनों प्रेजेंट होते हैं, स्पंज भी प्रेजेंट होता है, एसिलोमेट होते हैं। सीधी सी बात है क्योंकि यहाँ पे कैविटी का फॉर्मेशन नहीं होता है, इस वजह से इन्हें एसिलोमेट कहा जाता है, ठीक है ना। इसके बाद they are either oviparous or viviparous, या तो ये ओवीपैरस हो सकते हैं या विविपैरस होंगे। तो यहाँ पे विकल्प के तौर पे देखा जाए तो common has given the answer of this question के तौर पे देखा जाए तो डी वाला ऑप्शन थोड़ा सा कॉमन कमीशन तरीके से इसको को माना गया है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे है, power of regeneration in sponge is due, is due to, चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है थीजोसाइट्स हैं, और सेकंड ऑप्शन है एम्यूबोसाइट्स हैं, थर्ड ऑप्शन एरेक्योसाइट्स और फोर्थ ऑप्शन स्क्लेरोब्लास्ट। ये टीजीटी 2016 में ये प्रश्न पूछा गया है। तो स्पंज में रीजनरेशन की रीजन जो है कौन है, तो आपको बता दें कि पावर ऑफ रीजनरेशन यहाँ पे एम्यूबोसाइट्स, चार विकल्प में कौन सा विकल्प आपको सही है, तो एम्यूबोसाइट्स ये जो है सही हो जाएगा, ठीक है। इसका रीजन कि the power of regeneration in sponge is due to archaeocytes, they are totipotent cell. तो ये इस वजह से क्योंकि ये थोड़े से टोटीपोटेंट सेल टाइप के होते हैं, ठीक है ना।
ये टोटीपोटेंट सेल्स होते हैं which can transfer into sclerocytes, ठीक है, स्पंजोसाइट्स एंड कोलिनोसाइट्स इन्हें कहा जाता है। These are amoeboid cell. ये कैसे सेल होते हैं? एमोबाइड सेल होते हैं। Cellular differentiation is an essential functions और archaeocytes. This is specially important in reproduction में बहुत इनका इंपॉर्टेंट रोल होता है। As the sex cell of the sponge in sexual reproduction form from these amoeboidal cell. ये जो एमोबाइडल सेल्स होते हैं इन्हीं से इनका क्रिएशन होता है। अगला क्वेश्चन आपकी तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे क्या है question? Choanocytes are collar cell are found in the animal of which phylum? चार ऑप्शन है PORIFERA, Coelenterata, Echinodermata, Arthropoda. Uttarakhand PSC lecturer mains में 2020 में यह प्रश्न पूछा गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे चार विकल्प हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको विकल्प के तौर पे मैं आपको बता दूँ कि विकल्प के तौर पे चार ऑप्शंस में ये जो PORIFERA विकल्प है यही सही हो जाएगा, ठीक है ना। PORIFERA सही हो जाएगी क्योंकि यही एक ऐसी प्रजाति है जहाँ पे choanocyte cells are collar cell पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है ए के तौर पे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे देखिएगा, choanocytes are collar cell are found are found in the animal of phylum any, uh, phylum Porifera. Choanocytes from inner lining of sponge which contain a flagellum for locomotions and surrounded by collar of microvilli, ठीक है ना। They co-, uh, collar cells are choanocytes form a type of cell layer जिसे कोइनोडर्म कहते हैं inside the sponge. Member of the phylum Porifera, primitive multicellular animal and है सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन। तो विकल्प के तौर पे ए वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन के अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे apopyles. First option is opening of radial canal into spongocoel, second option है opening of incurrent canal into spongocoel, and third option is opening of radial canal into incurrent canal, and fourth option is opening of incurrent incurrent canal into radial canal. तो चार विकल्प में कौन सा सही होगा यहाँ पे आपको बताना है। Opening of radial canal into incurrent canal, तो विकल्प के तौर पे कौन सा सही हो जाए आपको यहाँ पे बताना है। एपोपाइल्स जो रीजन है फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाए, क्योंकि opening of radial canal into spongocoel, जो एपोपाइल्स होते हैं ये जाके कहाँ पे जाते हैं, स्पंजोसील, स्पंज की जो कैविटी होती है वहाँ पे इनका ओपनिंग होता है। तो विकल्प के तौर पे ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन की बात करें तो apopyles are the opening of radial canal into spongocoel. Body of the all sponge are performed by a large number of aperture through which water inside the body, जो जिसमें पानी क्या करता है अंदर की तरफ प्रवेश करते हैं, इनके जो बड़े-बड़े अपर्चर्स होते हैं इनकी बॉडी में, ठीक है। The and flow through a canal system के द्वारा ये फ्लो करता है। Spongocoel is the large central cavity of sponge, ठीक है ना, स्पंज का लार्ज सेंट्रल कैविटी होता है और इनके द्वारा ये एंट्री करते हैं। Prosopyles are opening of incurrent canal into radial canal. Incurrent canal are opening through which water first enter a sponge, ठीक है ना। तो प्रोसोपाइल्स को आप देख रहे हैं तो यहाँ पे ध्यान रखना है। तो विकल्प के तौर पे कौन सा सही हो जाएगा, ए विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे, silica for the formation of siliceous spicules is, first option synthesized by the sponge and second by provide by symbiotic algae and third option is supplied by bacteria and fourth option is extracted by sponge from sea water. UPPGT 2016 में ये प्रश्न पूछा गया है। चार विकल्प में कौन सा जवाब सही होगा आपको बताना है यहाँ पे, ठीक है ना। विकल्प के तौर पे कौन सा सही हो जाएगा, क्योंकि extracted by sponge from sea water से ये स्पंज के द्वारा एक्सट्रैक्टेड होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, सिलिका कहते हैं। तो विकल्प के तौर पे डी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला question, sponge are triploblastic, diploblastic, monoblastic, none of the pieces pre उन्नीस सौ पंचानवे में यह प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ आपको बताना है कि विकल्प के तौर पे स्पंज जो है डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। डिप्लो का मतलब क्या होता है, डाई का मतलब क्या होता है, दो, एक होता है एक्टो, एक्टोडर्म और दूसरा जो है इंडोडर्म होता है। ब्लास्टिक का मतलब लेयर होते हैं, ठीक है ना, ये आप जानते हैं। तो डिप्लोब्लास्टिक नेचर का इसमें लेयर पाया जाता है। एक्सप्लेनेशन की बात करें तो body wall of sponge diploblastic With outer pinacoderm and inner choanoderm and the gelatinous non-cellular mesenchyme in the between. Mesenchyme consists of skeletal element and free amoeboidal cell. Pertaining to condition in the, uh, there are the two primary germ layers. यहाँ पे दो तरीके के प्राइमरी जर्म लेयर पाए जाते हैं, such as ectoderm, endoderm, as in the embryo of sponge and coelenterates are known as diploblastic. तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में दो परतें पाई जाती है और स्पंज के एम्ब्रियोज होते हैं और सिलेंट्रेट्स जिसे डिप्लोब्लास्टिक कहा जाता है। तो विकल्प के तौर पे बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। अगला question, amphiblastula larva is found in the life cycle of. चार ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है sponge and second option coelenterate, third option helminthes and fourth option is echinoderms, ठीक है ना। तो चार विकल्प में कौन सा सही हो जाएगा? स्पंज यहाँ पे सही हो जाएगा, क्योंकि जो एम्फीब्लास्टुला लार्वा पाया जाता है ये स्पंज में ही पाया जाता है इनके लाइफ साइकिल में। तो विकल्प के तौर पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। स्पंज में आपको मैं बता दूं एम्फीब्लास्टुला लार्वा और पैरेन्काइमुला ये दो तरीके के लार्वास हैं जो यहाँ पे प्रेजेंट्स होते हैं। सिलेंट्रेट में प्लानुला, हाइड्रोला, स्काई साइजोस्टोमा और एफाइड्रा होता है। हेलमिन्थीस की बात करो तो मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया, मेटासर्केरिया पाया जाता है। काइनोडर्म्स की बात करें तो ब्रैक्योलेरिया और बाइपिनेरिया पाया जाता है। तो विकल्प के तौर पे कौन सा सही हो जाएगा? ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला question, the type of canal system found in the Leucosolenia is called. First option Sycon, third option, second option है एस्कन टाइप, रेगन टाइप और ल्यूकन टाइप। तो कैनाल का ऐसा कौन सा सिस्टम है जो ल्यूकोसोलिनिया में पाया जाता है? तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं ल्यूकोसोलिनिया की जब भी बात आए तो ये एस्कन टाइप का लार्वा यहाँ पे प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। ये देख लीजिए पीसीएस प्री 2006 में ये प्रश्न पूछा गया है। अगला question, Ascon type of canal found in the Leucosolenia, Sycon type found in Scypha, Regan type of canal found in the larva of Spongilla और Leucon type found in Spongilla. तो विकल्प के तौर पे कौन सा सही हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे, in which type of canal system of sponge spongocoel is lined by the choanocytes cell. तो चार विकल्प है, Ascon type, Sycon type, Leucon type और रेगन टाइप लार्वा। चार विकल्प में कौन सा सही हो जाएगा ये आपको बताना है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको बता दूं कि कौन सा विकल्प में सही होगा, क्योंकि चार ऑप्शंस हैं और इन चारों ऑप्शंस में आपको बताना है कि कौन सा विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है।
आइए देखते हैं विकल्प के तौर पे स्कुनाइड टाइप ऑफ या एस्कन कैनाल यहाँ पे पाया जाता है, एक तरीके के simplest type of canal system found in the sciaenoid sponge like Leucosolenia के अंतर्गत ये पाया जाता है। It is only canal system in which spongocoel is lined by the choanocytes cells. The ostia are represented by cells जिसे पोरोसाइट्स कहते हैं। The cell have intracellular canal inside. The cell extend radially into mesenchyme and open directly into spongocoel. Ascon type canal system is simplest type of canal पाया जाता है जो कि ल्यूकोसोलेनिया के अंतर्गत पाया जाता है। इन करंट कैनाल रेडियल कैनाल होता है, apopyle, spongocoel, osculum. Spongocoel in Ascon type canal system is flagellated, ठीक है ना, फ्लैजिलेटेड लाइंड बाय कोइनोसाइट्स। विकल्प के तौर पे आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑस्कुलम होता है, ठीक है ना, ऑस्टिया के द्वारा एंट्री करता है और ऑस्कुलम के द्वारा एग्जिट कर जाता है। ये डर्मल ऑस्टिया होता है, इनका जो स्किन का जो सबसे ऊपरी बाहरी परत होती है इसे ऑस्टिया कहा जाता है। और ठीक इन्हीं के अंदर जब हम आप आते हैं तो इसी को कोइनोसाइट्स या फ्लैजिलेटेड सेल कहा जाता है। और थोड़ा सा जब इनकी कैविटी के अंतर्गत आएँगे तो जिसे स्पंजोसील कहा जाता है, ठीक है ना, स्पंजोसील के आ, कहा जाता है। और इनके शरीर का जो सबसे बाहरी परत है पिनाइकोडर्म, उनके बीच का मीजो मेसेनकाइम कहा जाता है। और, और थोड़ा सा अंदर जाएँगे, अंदर की परत को क्या कहा जाता है, कोइनोडर्म कहते हैं, ठीक है ना। Increasing water through dermal ostia के द्वारा एंट्री करता है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो स्कन टाइप कैनाल पाया जाता है या ल्यूकोसोलेनिया कहा जाता है, तो विकल्प के तौर पे ये सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे, of the following spicules are found in, चार विकल्प में आपको बताना है कि स्पिक्यूल्स में क्या पाया जाता है। Spongia only, Herdmania only, Euplectella only, both A and C. चार विकल्प में कौन सा सही है आपको बताना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे स्पिक्यूल्स के दरमियान अगर देखा जाए तो यहाँ पे ए और सी, स्पंज, स्पंजिया वनली या जो यूप्लेक्टेला है ये स्पंज के अंतर्गत ही आते हैं, इस वजह से डी वाला ऑप्शन यहाँ पे ये ज़्यादा सटीक सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और यहाँ पे sponge spicules are made up of calcium carbonate का बना होता है, ठीक है ना।
या सिलिका का। Spicules are structural element, two types of spicules are found in visible to naked, ठीक है ना। स्मॉलर माइक्रोस्कोपिक जो है माइक्रो स्केलर्स कहा जाता है इन यूप्लेक्टिला में। The body is compose entirely of silica in the form of form of six pointed siliceous spicules known as glass sponge, ठीक है ना। तो विकल्प के तौर पे डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे है, क्वेश्चन है क्या है थोड़ा सा देखिएगा। यहाँ पे which of the following animal are sponge, Ciona virus, Proterospongia, Halisarca और ऑस्करेला और नन ऑफ द अबव। चार विकल्प में कौन सा सही हो जाएगा? तो हेलिसार्का और ऑस्केरेला ये कहा जाता है। तो विकल्प के तौर पे सी ऑप्शन ये आपको देखने को मिल जाएगा, ये सर सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, हेलिसार्का और ऑस्केरेला एक तरीके की स्पंज है, ये आपको आपके सामान्य जो बुक हैं उसमें देखने को बहुत ही कम मिलेगा। हेलिसार्का और Oscarella belong to the class Demospongiae से बिलोंग करता है, ठीक है ना। और ऑर्डर की बात करें तो Myxospongida. This sponge are small to large size, ये सॉलिटरी होते हैं और कॉलोनियल होते हैं। These order species spicules absent होते हैं। In this class sponge are marine except fresh water family. Oscarella is native to northern, northern Atlantic Ocean और मेडिटेरियन सी, ठीक है ना। Halisarca is the native to, uh, Caribbean Sea, तो विकल्प के तौर पे सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे क्या है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको देख के बताना है कि which of the following sponge lack spicules but has skeletal of spongin fibre, Spongia but not Phyllospongia. Second है फाइलोस्पंजिया बट नॉट स्पंजिया। तो यहाँ पे आपको जवाब देना है क्या दोनों होंगे कि नन ऑफ दीज, विकल्प के तौर पे कौन सा सही हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं lack spicules but skeleton of spongin fibre की अगर हम बात करें तो ये देखिएगा स्पंजिया बट नॉट फाइलोस्पंजिया, ठीक है ना, ये भी सही है। फाइलोस्पंजिया है लेकिन बट नॉट स्पंजिया, तो विकल्प के तौर पे एक्सप्लेनेशन जब यहाँ पे टॉपिक हम बढ़ाएंगे तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन थोड़ी सी मैं आपको बता दूं कि स्पंजिया या Spongia and Phyllospongia belong to the class Demospongiae, sub class Keratosa कहा जाता है। These are the horny sponge with skeleton of spongin fibre के जो स्केलेटन्स होते हैं बने होते हैं बट नो स्पिक्यूल्स, लेकिन इसमें किसी तरीके का स्पिक्यूल्स नहीं पाया जाता है, ठीक है ना।
Body form usually rounded and massive with a leathery surface and dark colour. Spongia also known as bath sponge कहते हैं। फाइलोस्पंजिया को लीफ स्पंज कहा जाता है। Spongin is an organic horny elastic substance कहा जाता है, resembling with silk in chemical composition. तो विकल्प के तौर पे सी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे, और क्वेश्चन यहाँ पे है, which of the following sponge has a skeleton of spongin fibre? Celaena, Halichondria और फाइलोस्पंजिया यूबडेटिया। तो यूपी पीसीएस प्री 2010 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो विकल्प के तौर पे कौन कौन सा सही है आपको बताना है। केलाइना और फिलोस्पंजिया ये दोनों के दोनों यहाँ पे सही हो जाएँगे, ठीक है। यहाँ पे केलाइना एक तरीके का डीप वाटर फॉर्म का स्पंज पाया जाता है और Celaena is a popularly known as mermaid's glove और डेड मैन फिंगर कहा जाता है because it's shaped like hand with several finger perforated with oscula. Celaena and Phyllospongia both sponge have a skeleton of spongin fiber, but Celaena skeletal of consist of spongin with siliceous spicules, जिससे ऑक्सिया कहा जाता है। Phyllospongia skeleton consist of spongy fibre but not spicules, लेकिन स्पिक्यूल्स नहीं होता है। कमिंसर ने ये ज़्यादा इसको सही माना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे क्या है, of the following which zoophyte remain associated Hyalonema, Cirripedia, Palythoa, Artemia, Alcippe. चार विकल्प में कौन सा सही होगा आपको बताना है। तो यहाँ पेलिथोआ, ठीक है ना, विकल्प के तौर पे बी ऑप्शन में ये सही हो जाएगा। यूपी पीएसएस प्री 2007 में ये प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पे पेली, आ, Palythoa is related to Hyalonema which is form a symbiotic relationship with Hyalonema. It is a marine and free living sponge found at the considerable depth around the New Zealand coast America के फील्ड में पाया जाता है। It is commonly glass rope sponge कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे है। अगला क्वेश्चन है, which of the following type of cell store reserve food in sponge. Sponge में वो कौन सा है जो भोजन को स्टोर करके रखता है, तो विकल्प में आपको बताना है। तो यहाँ पे आपको बता दूँ थीजोसाइट्स, ये टीजीटी तेरह में BIOLOGY में ये प्रश्न पूछा गया है, तो आपको डी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। क्यों? इसका रीजन क्या है कि gemmules is a composed of theciocytes surrounded by collagen and spicules coat. The theciocytes from fresh water sponge are usually binucleate and are packed with yolk platelets and lipid enclosing along the numerous ribosome, endoplasmic reticulum, mitochondria, Golgi body, yolk platelets provide energy reserve in the form of basic protein and glycoprotein. तो विकल्प के तौर पे डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बाथ स्पंज किसे कहा जाता है? यूप्लेक्टेला है, गॉर्गोनिया है, स्पंजिया है या विलिला है? चार विकल्प में आपको बताना है कि दरअसल बाथ स्पंज जिसे कहा जाता है वो स्पंजिया होता है। तो सी ऑप्शन ये टीजीटी 2011 में ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको बता दूं कि कुछ खास चीज़ें यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिएगा। बाथ स्पंज कहा जाता है और ये बाथ स्पंज के साथ साथ ये डेमो स्पंज ये फाइलम PORIFERA से बिलोंग करता है। It is found throughout the Mediterranean Sea. It is hermaphrodite animal, can reproduce asexually by means of budding through sexual reproduction, ठीक है ना। तो ये आपका सही हो जाएगा 36 का। और इसके बाद थोड़ा सा और आगे की तरफ चलते हैं और यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या है थोड़ा सा इसको देखिएगा। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, which sponge is determined to pearl industry. Pearl industry की बात करें तो सर क्लियोना को पर्ल इंडस्ट्री कहा जाता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है ना। Sponge in the genus Cliona are the member of family Clinoideae. They are efficient extractors calcar-, uh, of calcareous material including corals and shells. Cliona has been particularly destructive to pearl oyster because create holes into oyster shell to find shelter inside the oyster. Thus correct answer is Cliona. तो विकल्प के तौर पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला question, example of phylum Porifera is Obelia, Fasciola, Planaria, Sycon. Phylum Porifera का कौन सा एग्जाम्पल है आपको बताना है। यहाँ पे आपको बता दूं साइकन जो है बिलोंग करता है फाइलम PORIFERA से। यूपीपीएससी के एग्जाम में राजस्थान में भी पूछा गया है, PGTBIOLOGY 2015 में भी यह प्रश्न पूछा गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देखेंगे साइकन, स्पंजिला, हाइलोनिमा, क्लियोना ये सब के सब PORIFERA से हैं। प्लेटीहेलमिन्थीस की बात करें तो टेनिया टैपवार्म से, फैसियोला लीवर फ्लूक और यहाँ पे टेनिया सेजिनेटा जिसे बीफ टेपवार्म, ये बहुत महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा इसको ध्यान रखना है। टेनिया सेजिनेटर को बीफ टेपवार्म कहा जाता है और फ्राथ्रिसी को प्लेनेरिया कहा जाता है। नाइडेरिया एग्जांपल करते हैं corals, hydroids, jellyfish and sea anemones, ठीक है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे, अगला क्वेश्चन क्या है sir? Example of phylum PORIFERA, ये चार विकल्प में कौन सा सही हो जाएगा? साइकन, ये साइकन जो है यही सही हो जाएगा फाइलम PORIFERA. तेईस सात दो हज़ार सोलह को ये प्रश्न पूछा गया है। Example of phylum Porifera is Sycon. Sycon is genus calcareous sponges belong to the family Cycadiidae, ये बिलोंग करता है यहाँ से। और this sponge are small group growing 7.5 centimetre grow करता है। अगर इनकी लेंथ की बात करें तो 2.5 से 7.5। ट्यूब शेप्ड होता है, often when the cream in colour में होते हैं। साइकन मेराइन स्पंज होते हैं which is attach to rock coral and shells of mollusc, ठीक है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे, which cell are found only in sponge, तो विकल्प के तौर पे कौन सा सही हो जाएगा? कोइनोसाइट्स यहाँ पे सही हो जाएगा। पीजीटी, अ, दिल्ली एसएसबी के एग्जाम में पूछा गया है 2015 में, ठीक है ना। यहाँ पे आप देखेंगे क्योंकि फ्लैजिलेटेड कोइनोसाइट्स या collar cell found associated with canal system and occur only in sponge. The most distinctive character of sponge is presence of choanocytes. There are flagellated cell which function digestive system and real collar cell कहा जाता है। The beating of the choanocytes flagella creating sponge water current capture करते हैं माइक्रोस्कोप फूड पार्टिकल को। They make cell layer called choanoderm. तो विकल्प के तौर पे बी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट टॉपिक टुमारो, कल हम इस पे चर्चा करेंगे। इसके आगे का जो चैप्टर होगा, जो कंटेंट्स होंगे, इसके आगे के क्वेश्चन से उस पे चर्चा करें। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए। कल फटाफट फिर मिलेंगे TGTBIOLOGY। तो लाइक और सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिए। कैसा लगा ये video, bye and take care.